Hello friends, welcome to my S Y education for mission channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने पुरानी पेंशन योजना की बहाली की, कर्मचारियों में खुशी की लहर। क्या है, सरकार ने जारी की जी आर मिलेगी यहाँ पे तीस हजार रुपये। तो क्या है, ओपीएस पर सुप्रीम कोर्ट का नया आदेश जारी हो चुका है। लगातार हमारे इस वीडियो में आप बने रहिए क्योंकि हम लेकर के इस अपडेट को प्रेजेंट हैं। आप देख सकते हैं कि Old Pension 2024 GR सरकार ने जारी की। GR इन लोगों को जो है मिलेगा पुरानी पेंशन योजना का लाभ। तो लगातार हमारे चैनल पे बने रहिए क्योंकि हम इससे रिलेटेड आपको अपडेट देते रहेंगे। यहाँ पे कर्मचारियों से लेकर के संसदों को नोटिस जारी कर दिया गया है। संयुक्त यहाँ पे संघर्ष संचालन समिति ने जो है पहले ही सांसदों को नोटिस दे दिया है कि पिछली पेंशन योजना की बहाली के लिए जो है उनका विरोध 30 अक्टूबर से 2 नवंबर 2023 के बीच चलता रहा होगा। और 3 नवंबर 2023 को जो है खिलाफ भारतीय राज्य सरकार के कर्मचारी ने एक पूर्व पेंशन कार्यक्रम की बहाली की मांग को लेकर के दिल्ली में जो है विशाल रैली को निकाला। इन लोगों को जो है मिलेगा, इन लोगों को मिलेगी पुरानी पेंशन योजना का लाभ। यहाँ पे देखेंगे कि लगातार आप बने रहिए। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के सभी कर्मचारियों के लिए पूर्व पेंशन योजना की बहाली करने के लिए कर्मचारी लगातार धरना और प्रदर्शन कर रहे हैं। कर्मचारियों का तर्क है कि पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड और हिमाचल प्रदेश सहित कई राज्य वर्तमान में राज्य कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना प्रदान करते हुए परिणाम स्वरूप केंद्र सरकार को अपने साथ काम करने वाले श्रमिकों के लिए जो है पिछले पेंशन कार्यक्रम को बहाल करना चाहिए। 18 साल बाद रिटायर्ड होने वाले कर्मचारी को जो है मिलती है इतनी पेंशन। तो शिव गोपाल मिश्रा का कहना है कि एनपीएस कर्मचारियों को सिर्फ वृद्धावस्था पेंशन मिलती है और एनपीएस योजना में भाग लेने वाले कर्मचारियों को 18 साल बाद सेवानिवृत्त होने का क्या मिलता है, मिला। एनपी एनपीएस में जो है एक कर्मचारी को दो हज़ार चार सौ सत्रह रुपये, दूसरे को दो हज़ार पाँच सौ छः रुपये और तीसरे को चार हज़ार नौ सौ रुपये मासिक पेंशन मिलती थी। अगर यही कर्मचारी पिछली पेंशन प्रणाली में होते तो उन्हें यह मिलती। तो पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये और सत्रह हज़ार एक सौ पचास रुपये और अट्ठाईस हज़ार चार सौ पचास रुपये प्रति माह एनपीएस कर्मचारियों को सेवानिवृत्त पर छोटी पेंशन मिलती है, लेकिन वे हर महीने अपने वेतन का दस प्रतिशत योगदान करते हैं। तो दोस्तों समझ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे देखेंगे कि उन लोगों को मिलेगी पुरानी पेंशन का लाभ, किनको मिलेगी?
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल में वृद्धा पेंशन ऑनलाइन आवेदन के लिए यहाँ पर है, कुछ अपडेट है, लेकिन हम पेंशन की बात कर रहे हैं तो उसके बारे में अब कोई ऐसा नोटिफिकेशन आता है तो ज़रूर आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे और हमारे चैनल पे लगातार बने रहिए, क्योंकि इस तरह की नोटिफिकेशन हम बराबर आपको देते रहेंगे। एक अप्रैल 2024 के जो पुरानी पेंशन की बहाली की बात चल रही है लगातार कोर्ट में, तो सारी हम सुनवाई जैसे होगी आपको प्रोवाइड करेंगे। Thanks for watching, God bless you.